अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, आज हमारे पास 1506 जी का receiver है, इसकी supply ख़राब है। तो आज हमने इसकी supply repair करनी है। इको लिंक आई पाँच हज़ार receiver है, supply problem है। तो supply इसकी आपको मुश्किल मिलेगी, बड़े शहरों में होलसेल की दुकान से आपको मिलेगी, अदरवाइज़ नहीं मिलेगी। एक तो supply इसकी महंगी है, इसको रिपेयर करना ज़रूरी है। तो देखते हैं जी इसमें फॉल्ट क्या है। आज हम इसी supply को रिपेयर करने की कोशिश करते हैं। तो जी फ़र्स्ट टाइम आपने देखा है जी, ये फ्यूज़ का जल गया है, ब्लैक हो गया। तो ये शीशे का ये फ्यूज़ होता है, बाद का रेजिस्टेंस लगी होती है यहाँ पे। तो ये जी फ्यूज़ है। तो इसको हम वायर से डायरेक्ट कर देंगे। वायर आपने इतनी लगानी है, पाँच छः पेयर जितनी हो। ज़्यादा मोटी लगाएंगे तो कल को आगे को नुकसान करेगी, supply बनने के काबिल की नहीं रहेगी। तो ये इसलिए होता है कि आगे नुकसान कम हो। फ्यूज़ इसलिए लगाया जाता है कि अगर ओवर वोल्टेज आ भी जाए तो आपका आगे नुकसान कम हो, supply बनने के काबिल रह जाए, ऐसा ना हो कि अंदर से धुएँ निकलने शुरू हो जाए। तो ये एहतियात ज़रूरी होती है जी। फ्यूज़ आपने नॉर्मल लगाना है, पाँच एम्पेयर जितना। जी तो फ्रेंड्स, वायर हमने इसकी लगा दी, मैं आपको चिमटी से चेक करवा देता हूँ। ये देखें जी, इसके बाद हम जी नेक्स्ट चेक करेंगे इसके डायोड। एक बात याद रखिएगा कि जब फ्यूज़ ख़राब होता है तो आगे कोई ना कोई मामला ज़रूर ख़राब होता है, फ्यूज़ ऐसे नहीं ख़राब होता। तो ये पहला है जी डायोड, ये दूसरा है, पहला ख़राब है जी, ठीक हो गया जी। और ये तीसरा है, तीसरा भी ख़राब है, शार्ट है जी, ठीक है। और ये चौथा है, ये चार नंबर वाला ठीक है। तो ये तीन नंबर वाला ख़राब है और एक नंबर वाला। तो देखा फ्रेंड, नेक्स्ट आगे हमारे पास फॉल्ट और भी आ गया, तो हम ये निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, अगर ये आप बाज़ार से ला कर लगाएंगे ना तो ये फिर भी ख़राब हो जाते हैं। आपने किसी ओरिजिनल supply के निकालने हैं। कबाड़ में ऐसी बेशुमार supply होती हैं।
अगर आपके पास नहीं है तो आप किसी कबाड़िए के पास चले जाइए, यकीन जाने बहुत सारा माल यहाँ पे पड़ा होता है कबाड़े, कबाड़ खाने में। तो मेरे पास तो सप्लाइयाँ एक्स्ट्रा पड़ी हुई हैं तो मैं उन्हीं से निकाल लेता हूँ। जो बढ़ने के काबिल नहीं होती, जिनके आईसी ख़राब हो जाते हैं, ज़्यादा डैमेज हो जाती हैं, तो मैं उनके, उनको रख लेता हूँ, उनसे पुर्जे निकाल लेता हूँ। तो ये देखें जी, मैंने आपके सामने ये दो डायोड निकाल लिए हैं और आपने भी बिल्कुल इस तरह निकालने हैं। देख लें, कोई मैंने सोल्डर शक्कर का इस्तेमाल नहीं किया, डायरेक्ट हाथ के ज़रिए। तो एक्सपीरियंस इतना हो गया जी कि ईज़िली हम इन चीज़ों को निकाल सकते हैं। अब हमने इनको बाहर निकाल लिया। ये देखें जी, बाहर भी शार्ट बोल रहे हैं, एक ये दूसरा है, ये देखें जी फुल शार्ट है। तो यहाँ पे हम अब लगाएंगे जी किसी और सप्लाई से निकाल के, ये देखना ये उतना शार्ट नहीं होगा, ये हाफ बोलेगा मीटर, ये देखें जी, ठीक है जी। तो इनकी जगह पे मैंने ये वाला लगाऊंगा तो फॉल्ट हमारे पास दोबारा नहीं आएगा। ये जो मैं बातें आपको बता रहा हूँ ये बड़े एक्सपीरियंस की बातें हैं। अगर आपके पास इस तरह का मामला है और कोई सीखना चाहते हैं तो ये लाजमी इन बातों को नोट करें। ठीक है जी, हमने लगा दिया, ये देखें एक ये वाला है और ये तीसरे नंबर पे। तो ये तीन फॉल्ट हो गए, दो डायोड एक फ्यूज़, तीन तीन चीज़ें ख़राब थी। अब हम इसको लगाते हैं जी, चेक करते हैं। फ्रेंड्स, आपने देख लिया है कि हमारा receiver ऑन हो चुका है और ये supply तकरीबन आठ सौ रुपये की थी जो हमने बिल्कुल फ्री में बना ली है जी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारी मुकम्मल हुई और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।